मुझे जुम्बा क्लास के बारे में पुशना था, प्राइविक क्लासेश चाहिए था वो दो से तीन बजे के टाइम देता हूँ अरे कमाउन, लिकें टेच में टेल मी हाउ प्यार होने लगा इससे दोस्तो हमारे देश में लोग मुवीज या बैप स्रीज में बोल्ल सीन देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं बीच बीच में मुवीज में ऐसा होना लोगों को अधिक पसंद आता है आज हम आपको उन बैप स्रीज के बारे में बताएंगे जिन में होट सीन को बहुत ज़्यादा दिखाया गया है तो अगर आपको भी इसी तरह की मुवीज या फिर बैप स्रीज देखना पसंद है तो इस बीडियो को एंड तक जरूर देखें तो हम सबसे पहले ना प्लेना सीखेंगे नमबर वान पती पतनी और पंगे इस बैप स्रीज को एमेक्स फिलियर पर रिलीज किया गया है जो की कॉमेडी और ड्रामा पर अधारित है इस बैप स्रीज में दिखाया गया है कि कैसे एक लड़की अपना जेंडर बदल कर लड़का बन जाती है इसके बाद उसके लाइफ में क्या-क्या पंगे होते हैं यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लेट बैप स्रीज में बैप स्रीज बहुत ही कमाल की है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए शिवानी बटनागर आच्छे आठ माइने पहले तक लड़कत नमबर टू पर है वर्जिन भासकर दोस्तो इस बैप स्रीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो फिर से भासकर अपनी वर्जिनिटी को मिटाने के लिए निकल पड़े हैं लेकिन ओ अपनी वर्जिनिटी को मिटाने में काम्याब हो पाते हैं या फिर नहीं यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कम्प्लिट बैप स्रिज में बैप स्रिज एक्चॉली में बेस्ट है कॉमेडी एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर जिसे रिलिज की गई है जी फाइब पर और इसे IMDB रेटिंग देती है टेन में 8.5 की नमबर तीन पर है मर्जी बैप स्रिज को मार्च 2020 में रिलीज किया गया है जो की ड्रामा और छिलर पर अधारित है बैप स्रिज की स्टोरी अनुराग और समिरा से सुरू होती है जो एक रात डेट पर जाते है लेकिन उसी रात उन दोनों की लाइप पुरी तरह से चेंज हो जाती है ऐसा क्या होता है उस रात को यही इस बैप स्रिज का बेस्ट पार्ट है इस बैप स्रिज में टोटल 6 एपिसोड है जिसे IMDB रेटिंग देती है 10 में 7.7 की दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो इससे लाइक करें और चैनल पर नए है तो इससे सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेश वीडियो में नई बैप स्रिज के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई